हेलो दोस्तों, Study Rojgar चैनल में दोस्तों आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज डिस्कस करने जा रहा हूँ दोस्तों Biology gk के दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो कि दोस्तों आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। तो दोस्तों बने रहिए हमारी वीडियो के साथ दोस्तों। तो आज का पहला क्वेश्चन दोस्तों, निम्न में से किसके कारण दूध खट्टा होता है दोस्तों? तो दूध का खट्टा होने का क्या कारण है दोस्तों? बैक्टीरिया दोस्तों। बैक्टीरिया के कारण दोस्तों दूध खट्टा होता है दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, निम्न में से कौन सा रोग जीवाणु संक्रमण के कारण होता है दोस्तों? दोस्तों जो कुष्ठ जो रोग है दोस्तों वो जीवाणु संक्रमण के कारण होने वाला एक रोग है दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, सर्वप्रथम विषाणु की खोज किसने की थी दोस्तों? तो इवानोव्स्की ने की थी दोस्तों। किसने की थी दोस्तों? इवानोवस्की ने की थी दोस्तों जीवाणु की खोज दोस्तों सबसे पहले दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, चेचक के लिए टीके का विकास किसने किया था दोस्तों? तो एडवर्ड जेनर ने किया था दोस्तों। चेचक के लिए टीके का विकास दोस्तों एडवर्ड जेनर के द्वारा किया गया दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, दूध के दही के रूप में जमने का कारण क्या है दोस्तों? तो दूध के अंदर दोस्तों कौन सा जीवाणु अगर डाल दिया जाए दोस्तों तो वो दही में कन्वर्ट हो जाता है दोस्तों, तो उसका नाम दोस्तों लैक्टोबैसिलस दोस्तों, जिसके कारण दोस्तों दूध दही के अंदर कन्वर्ट कर हो जाता है दोस्तों लैक्टोबैसिलस जीवाणु के कारण दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, निम्न में से स्वपोषी होते हैं। तो स्वपोषी कौन होते हैं दोस्तों? जो शैवाल होते हैं दोस्तों उनमें स्वपोषी का गुण पाया जाता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, टिक्का रोग किसमें होता है दोस्तों? तो मूंगफली की जो फसल होती है दोस्तों, आपने देखा होगा दोस्तों जो मूंगफली की फसल होती है दोस्तों उसमें पाया जाने वाला रोग है दोस्तों जिसका नाम दोस्तों टिक्का रोग, और काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, एचआईवी द्वारा होने वाला रोग है दोस्तों, तो आतशक है दोस्तों, आतशक रोग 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 है दोस्तों जो कि दोस्तों एचआईवी के द्वारा होता है दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, निम्न में से कौन सा रोग विषाणु के कारण होता है दोस्तों? तो दोस्तों जो चेचक जो रोग है दोस्तों वो विषाणु के कारण होने वाला एक रोग है दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किस शैवाल में आयोडीन प्राप्त होता है दोस्तों? दोस्तों जो शैवाल का जो नाम है दोस्तों वो है दोस्तों लेमिनेरिया है दोस्तों, जिसके द्वारा दोस्तों हमें आयोडीन की प्राप्ति हो जाती है दोस्तों, लेमिनेरिया दोस्तों। तो दोस्तों आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा दोस्तों। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए दोस्तों। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों, और इस वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सअप अकाउंट के माध्यम से अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए दोस्तों। तो दोस्तों अंत में thank you for watching me.